तो लगातार भीलवाड़ा में चित्तौड़गढ़ सीमा पर बने water park में दो गुटों में जो झगड़ा हुआ है वो एक इस वक्त की बड़ी खबर है। झड़प में बदल गया है। मामूली मारपीट के बाद जमकर तोड़फोड़ हुई। जो पार्क लोगों की, बच्चों की मौज मस्ती के लिए होता है, वो एक तरह से जंग के मैदान में तब्दील हो गया है। गुस्साए लोगों ने बाइक को भी आग लगा दी। घटना की सूचना पर गंगरार थाने का जाब्ता मौके पर पहुँचा है और पुलिस ने हल्का बल प्रयोग भी किया है। Water park में उसके बाद भगदड़ मच गई और चित्तौड़ और भीलवाड़ा के सैकड़ों लोग घटना के समय पार्क में मौजूद थे। आपको बताएँ कि इस पार्क में अब मस्ती की जगह, जैसा विजुअल्स में आप देख सकते हैं, JCB तक वहां पहुंच गई है और वहां पर तोड़फोड़ की जा रही है। तो पूरी तरह से एकदम अव्यवस्थित बेतरतीब तस्वीरें आपके सामने हैं और सैकड़ों लोग इस वक्त पे पार्क में मौजूद हैं। वहाँ जो कैनपी मौजूद है उसको भी तोड़ने की कोशिश की गई JCB के ज़रिए और लोग एकदम हिंसक रूप वहाँ पर अख्तियार कर चुके हैं। तो स्विमिंग पूल में पानी में गोते लगाते लोग अपनी स्विमिंग छोड़कर बीच में भाग पड़े और जो हालत फ़िलहाल वहाँ दिखाई पड़ रही है वो किसी भी तरह से किसी पार्क में कम से कम इस तरह से कभी नहीं देखी जाती। kings water park है जिसकी घटना है और सुनने में आ रहा है कि गंगरार के पूर्व प्रधान देवीलाल जाट और water park की सुरक्षा एजेंसी के संचालक संपत गुर्जर के बीच एक पुरानी रंजिश है जिसके चलते झगड़ा हुआ है। लेकिन झगड़ा भले इनका निजी हो, अब नुकसान एक तरह से कहें लोगों का इसके बीच में हुआ है, संपत्ति को नुकसान हुआ है। घटना चित्तौड़गढ़ का इंडस्ट्रियल एरिया है ये, जहां व्यापारिक विवाद और ठेके को लेकर ये पूरे घटना को अंजाम दिया गया है। तो ठेकेदारी की आ, लड़ाई थी और इसमें ये झगड़ा हुआ जो पूरी तरह से हिंसक रुख अपना चुका है। वहाँ पर ना सिर्फ डंडे लाठियाँ बल्कि अब JCB भी पार्क में पहुंच चुकी है और उसके चलते वहां पर पार्क में पूल और उसके आसपास के इलाके में तोड़फोड़ की गई। और इस लड़ाई को जातिगत, स्थानीय स्तर पर जातिगत रंग देने की भी कोशिश की जा रही है। कुछ शरारती तत्व ऐसा कर रहे हैं जिस पर मौके पर एसपी रविंद्र प्रताप भी पहुंचे हैं। उन्होंने हालात का जायजा लिया। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर दोनों पक्षों में समझाइश की कोशिश की है, शांति बनाए रखने की कोशिश की है। नवीन जोशी हमारे साथ इस खबर पर हमारे सहयोगी लाइव हैं, उनका रुख करेंगे। नवीन, अगर आप तक मेरी आवाज़ पहुंच रही है, वाकई बिल्कुल बेहद चौंकाने वाले दृश्य हैं जो पार्क मौज मस्ती के लिए बना होता है लोगों बच्चों के लिए। गर्मियों के दिन है, निश्चित रूप से छुट्टियों में वहाँ आते होंगे स्विमिंग वगैरह के लिए, लेकिन वहाँ पर इस तरह की JCB से तोड़फोड़, जरा दर्शकों को थोड़ा बैकड्रॉप समझाइए, इसकी पृष्ठभूमि आखिर है क्या कि एकदम से पार्क जंग का मैदान बन गया।
देखिए, ये बहुत चिंताजनक बात है। भीलवाड़ा और चित्तौड़गढ़ की सीमा पर बना हुआ ये जो गंगरार के पास का ये गंगरार थाना क्षेत्र का घटनाक्रम है। गंगरार थाना क्षेत्र का जो kings water park नाम का एक संस्थान है, यहाँ पर आज दोपहर बाद में अचानक जो पुरानी रंजिश चली आ रही है दो गुटों के बीच में, एक तरह से जो सियासत के साथ साथ में यहाँ पर जो इस तरह से कारोबारी कब्जे को लेकर यहाँ पे झगड़ा चल रहा है। एक तरफ जो देवीलाल जाट बताए जाते हैं पूर्व प्रधान है, उनका एक तरह से एक प्रयास है कि वो किसी न किसी तरह से इस water park को इस एरिया में जितनी फैक्ट्रियां हैं, जो इंडस्ट्रियल एरिया है, वहां पे टेंडर ले ले। इसी तरह से कुछ भीलवाड़ा के लोग भी हैं जो चाहते हैं। इसी बात को लेकर रंजिश चल रही थी और आज रंजिश के चलते चलते झगड़ा हो गया। झगड़े के बीच में ऐसे लोग पिस गए जिनका कोई इस झगड़े से लेना देना नहीं है। ऐसे लोग थे, 400-500 लोग थे ऐसे जो मौज मस्ती के लिए आए हुए थे। Water park बनते इसलिए लोग बाग छुट्टियों के दिनों में एंजॉय करे, इसलिए वहां पे आए हुए थे और अचानक झगड़ा हो गया, लोगों की भगदड़ मच गई। करीब दो ऐसी बच्चियां जो उनकी उम्र 4 से 5 साल है, मासूम, वो इस हादसे पूरे झगड़े में घायल हो गई, जिनका प्राथमिक उपचार कराया गया जिला चिकित्सालय में। अभी भी मैं बता दूं आपको, गंगरार जो थाना है उसके बाद में विरोध प्रदर्शन चल रहा है और वहां पर जो डिप्टी रविंद्र प्रताप सिंह और उनके साथ साथ मोतीलाल जो कि सीआई है गंगरार थाने के समझाइश का प्रयास कर रहे हैं। अभी तक इस बारे में पुलिस ने कोई पुष्टि नहीं की है किसी की गिरफ्तारी की, मगर ये बात तय है कि जो घटनाक्रम हुआ था उसके बाद में कम से कम भी एक दर्जन से अधिक वाहनों में तोड़फोड़ की गई, एक बाइक को आग लगा दी, ये बात सामने आ रही है। साथ ही एक जो गंगरार थाना क्षेत्र में ही एक जो इस water park से सटा हुआ एक इंडस्ट्री और थी, मनोने शूटिंग बोला जाता है जिसको, उसके अंदर भी एक JCB और एक ट्रैक्टर में आग लगाने की सूचना सामने आ रही है, मगर पुलिस इसकी पुष्टि नहीं कर रही है।
नवीन, ये जो JCB लेकर वहां पहुंचे हैं, निश्चित रूप से दोनों तरफ के लोग वहां होंगे जब आमने सामने की भिड़ंत हो रही होगी। अब क्या, क्या प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाने का क्या मकसद है?
देखिए, प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाना का उद्देश्य क्या रहा ये तो अभी सब कुछ जांच के बाद सामने आएगा, मगर ये बात तय है कि काफी संख्या में जब जब भीड़ जमा होती है जहां जहां पर, और जब भीड़ बेकाबू हो जाती है तो भीड़ क्या करती है किसी को पता नहीं लगता है। और इसी का एक नतीजा है कि देवीलाल जाट जो कि पूर्व प्रधान बताए जा रहे हैं, उनके कुछ समर्थक थे, बताया जा रहा है उनका ये झगड़े में जिस तरह से सामने आना हुआ और जिस तरह से उन्होंने तोड़फोड़ शुरू की, उसके बाद में वो जो भीड़ थी, कुछ लोग आए हुए थे जो शुरू शुरू में तो नियंत्रण में थे, मगर जब भीड़ बेकाबू हो गई तो उस भीड़ ने इस पूरे परिसर है इसमें तोड़फोड़ कर दी। एक जो सबसे बड़ी बात जो मेरे को समझ में आ रही है, जो छोटी मोटी जानकारी सामने निकल कर आई सूत्रों के अनुसार, वो ये है कि water park में जो टेंडर है संपत
हम्म। जी जी नवीन, तस्वीरें आप देख,
बिना किसी अलाउ नहीं किया जा सकता है, बिना शुल्क के अलाउ नहीं किया जा सकता है।
हाँ,
इसको लेकर भी वहां के जो कुछ लोग हैं वो यह चाहते थे कि उन कुछ लोगों को निःशुल्क प्रवेश दिया जाए, शायद ये भी एक झगड़े की वजह है।
तो इस water park का संचालन कौन कर रहा है नवीन वहां पर, और क्या सिर्फ ये महज एक कहा सुनी थी कि जो भी विरोधी पक्ष है, दूसरा पक्ष है, यूं कहें कि उनके लोगों को वहां पर आने नहीं दिया गया, सिर्फ इतनी सी वजह है, या फिर कोई ये जिस तरह से आपने खबर में पहले भी बताया और जो जानकारी आपने भेजी है कि ये कोई आपसी पुरानी व्यापारिक रंजिश है, क्या ज्यादा क्या लग रहा है आप फिलहाल, क्या पुलिस का कहना है?
बिल्कुल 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 सबसे बड़ी रंजिश है, व्यापारिक रंजिश है। भीलवाड़ा इंडस्ट्रियल एरिया है, भीलवाड़ा से सटा हुआ है चित्तौड़ का इलाका है, ये भी इंडस्ट्रियल एरिया है। ये दोनों पक्ष ये चाहते हैं किसी न किसी तरह से जितनी इंडस्ट्रियां हैं यहाँ पे इन पे इनका कब्जा रहे।
हम्म
व्यापारिक फायदे के लिए छोटा मोटा झगड़ा शुरू हुआ था, मगर इसमें जातिगत रंग देने का भी प्रयास किया जा रहा है, क्योंकि एक पक्ष गुर्जर समाज से तो दूसरा पक्ष जाट समाज से, कहीं ना कहीं ये जो जिसको कह सकते हैं जो भोले और जिसको कह सकते हैं कि ऐसे बच्चे जो कि जिनकी उम्र सत्रह से उन्नीस साल के बीच में, पच्चीस साल के बीच में, सत्रह से पच्चीस साल के ऐसे जो मासूम बच्चे हैं उनको जातिगत रंग यहाँ पर जिस तरह से भड़काया जा रहा है, ये इसका नमूना भी है।
जी, और निश्चित रूप से उसका नमूना है कि किस तरह से लोगों को वाकई फिर भीड़ तो अनियंत्रित होना लाजमी है। लेकिन ये संचालन कौन कर रहा था नवीन, ये जानकारी, water park का संचालन कौन कर रहा था? क्या इसका ठेका लेने की आपस में लड़ाई थी, लेकिन ठेका निश्चित रूप से टेंडर हुआ होगा तो अलॉट हुआ होगा दूसरी जिस भी पार्टी से आ, आ, दोनों पक्षों के बीच में जो लड़ाई चल रही है, आपने बताया प्रधान और बनाम ठेकेदार जिसके पास में ये इसका संचालन है, तो क्या कितने समय से वो इसका संचालन कर रहे हैं यहाँ पर, और क्या इसे water park को लेने की कोशिश कर रहे थे प्रधान जिनका आपने जिक्र किया?
देखिए, ये जो भीलवाड़ा में पिछले कुछ समय से, एक साल से भीलवाड़ा में ये जो आपने सवाल उठाया बहुत वाजिब उठाया। भीलवाड़ा में एक साल से लेबर लीडर्स के बीच में, व्यापारियों के बीच में, उद्योगपतियों के बीच में खींचतान चल रही है। और जिस तरह से खींचतान अब तक तो केवल चौराहों पर और छोटी मोटी घटनाओं में, छोटी मोटी मारपीट तक ही सीमित थी, मगर बीते छह माह से तो ऐसी घटनाएं हो रही है जिसमें जानलेवा हमले हो रहे हैं। अभी कुछ दिन पहले भीलवाड़ा में जो एक श्रमिक लीडर पन्नालाल जाट, उन पर हमला हुआ था, पन्नालाल चौधरी पे हमला हुआ था, भारतीय मजदूर संघ के से वो जुड़े हुए हैं, उनके ऊपर हमला हुआ था। कुछ दिन पहले एक और लीडर पे, एक और जो श्रमिक लीडर उस पर हमला हुआ था। लगातार किसी कुछ घटनाक्रम में चल रहा है। अब क्या है, पहले तो क्या था, लेबर के टेंडर होते थे तो कुछ लोग टेंडर लिया करते थे, अब एक तरह से अलग ही तरह का माफिया रूप बन रहा है। ये लेबर लीडर में भी माफिया रूप का।
हम्म हम्म बिल्कुल।
नवीन, अभी शायद आपकी आवाज़ आपकी हम तक नहीं पहुंच पाई।
और चित्तौड़ जिले के
जी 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 नवीन, आप पूरा कर सकते हैं अपनी बात। जी
जी जी, तो ये जो घटनाक्रम हो रहे हैं लगातार पिछले छह महीने से लगातार बढ़ रहे हैं। जो ठेकेदार हैं, जो ठेकेदारों के साथ साथ में जो इंडस्ट्री में ठेकेदार के साथ साथ में लेबर लीडरशिप चलाते हैं अपनी, वो कहीं ना कहीं व्यापारिक रंजिशों के चलते इनको जातिगत रंग दे रहे हैं लड़ाइयों को। और इस जातिगत रंग के चलते ही अभी कुछ दिन पहले भीलवाड़ा के प्रतापनगर सीआई सुगन सिंह को अपनी निलंबन से एक कीमत चुकानी पड़ी है। इसी तरह के घटनाक्रम लगातार कपड़ा नगरी भीलवाड़ा में भी हो रहे हैं, भीलवाड़ा से सटे हुए चित्तौड़ जिले में भी ये लगातार हो रहे हैं। आज ये घटनाक्रम देखिए आप, मनोने शूटिंग कहाँ है और ये जो water park कहाँ है, मनोने शूटिंग और water park में भी काफी दूरी है, मगर गंगरार थाना क्षेत्र में दोनों पड़ते हैं। कुछ देर पहले झगड़ा होता है water park में, उसके एक घंटे बाद में वहां पे भीड़ पहुंच जाती है मनोने शूटिंग में। वहां पर जिन जिन लोगों का कोई लेना देना नहीं, मासूम लोग हैं, लेबर लोग हैं, उनके साथ में मारपीट हुई है। वहां पे बताया जा रहा है जिस तरह से सूचना आ रही है निकल के, वहां पर एक ट्रैक्टर को आग लगा दी, JCB को आग लगा दी। तो कहीं ना कहीं ये व्यापारिक रंजिश है जिसको जातिगत रंग देकर झगड़ा किया जा रहा है और कहीं ना कहीं अपने अपने ठेके ऊपर अपने अपने इंडस्ट्रियल इलाके में अपनी धाक जमाने का एक प्रयास है जिससे दबंगई उनकी कायम रहे।
बिल्कुल, जाट बनाम गुर्जर ये एक अपने आप में रंजिश रहती है Rajasthan के कई इलाकों में। नवीन, क्या यही एक तरह की वो जातिगत रंजिश जिसका आप जिक्र कर रहे हैं वो यहाँ पर भी देखने को मिल रही है?
नहीं नहीं, ये बात बिल्कुल गलत हो जाएगी, क्योंकि Rajasthan के दूसरे इलाके में भले ये बात हो, मगर भीलवाड़ा एक ऐसा इलाका है, सवाई भोज जो कि अंतर्राष्ट्रीय देवनारायण का मंदिर है, या छत्तीसवीं कौम के गुर्जर समाज का एक ब, ब, माना जाता है सबसे बड़ा प्रसिद्ध धर्म स्थल है, आराध्य देव है।
हाँ। नहीं, ये सवाल मैं इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि नवीन, मैं ये सवाल इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि आपने कहा कि कोई जातिगत रंजिश है, जातिगत आपस में मतभेद है, तो किन जातियों के बीच है, क्या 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 मतभेद है उनमें आपस में?
नहीं, ये आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि रंजिश सामने आ रही जातिगत, मगर इस जातिगत रंग, व्यापारिक रंजिश को इस जातिगत रंजिश का नाम दिया जा रहा है और इसी के चलते मासूम लड़कों को, जो कि भटके हुए युवक है, जिनको कुछ अता पता नहीं है अभी, जिनकी अभी पढ़ाई भी पूरी नहीं हुई है, उन लड़कों को इस लड़ाई में जोका जा रहा है और दोनों तरफ से जोका जा रहा है, किसी एक तरफ से नहीं जोका जा रहा है।
ओके। हाँ।
और ये जो झगड़ा है ये भी इसी तरह से इसी नाम से दिया जा रहा है।
हाँ।
ये आप देखिए कितनी संख्या में आप हमारी एनडीटीवी के जो टीवी पे जो ये फुटेज चल रहे हैं, इसमें देखो आप सैकड़ों की संख्या में युवक आ गए हैं जिनका कोई लेना देना नहीं झगड़े से, मगर उनको भड़का के ले आया गया और किस तरह से तोड़फोड़ कर रहे हैं, बिल्कुल बेरोक टोक, बिल्कुल दबंगई।
हम्म। हम्म।
देखे आप सीसीटीवी तोड़ दिए गए, वहां पर वाहनों में तोड़फोड़ की, जो लोग बाग आए थे वहां पे water park है तो water park में लोग बाग मौज मस्ती करने आते हैं, छुट्टियों के दिन चल रहे हैं, गर्मियों का सीजन चल रहा है, तो कहीं ना कहीं लोग बाग अपनी गर्मी और अपनी जो व्यस्त जिंदगी है उसमें से कुछ आराम ढूंढने वहां पहुंचे थे और वहां पर इस तरह का घटनाक्रम देख के दहशत का माहौल व्याप्त हो गया।
हम्म। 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 बिल्कुल नवीन, आपने तमाम जानकारी दी, बहुत शुक्रिया आपका। आगे भी खबर पर नज़र बनाए रखिएगा, अगर कोई अधिकारी किसी तरह की सूचना आती है तो निश्चित रूप से ज़रूर बताएगा।